इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने फोन में यूट्यूब किट्स की अप्लिकेशन यूज करते हैं जो एक बच्चों के लिए यूट्यूब की अप्लिकेशन है और अगर आपको इसमें साउंड नहीं आ रहा है और या आवास से लेकर कोई भी प्रॉब और बिल्कुल ध्यान से जरूर देखते रही है देखिए सबसे पहले आपको दो चीजें मेक्शियूर करनी है सबसे पहले आप अपने वॉल्यूम बटन को प्रेस करें और यहां पर जो यह तीन डॉट है यहां पर आकर चेक करें मीडिया इस तरीके से फुल है या फिर नह है यह मेक्शियूर कर ले कि मीडिया आपका ओन है फुल है ठीक है इसके बाद यहां पर एक और चीज़ कर ले देखिए एक पर आप सिंपली इस पर लॉंग प्रेस करें और यहां से अंस्टॉल कर दे और प्ले स्टोर से वापस से इंस्टॉल करके ट्राय कर ले ठीक है इस आप Chrome browser या फिर कोई भी browser में चले जाएं यहां जो मैं सर्च करूंगा वही आप भी सर्च कीजिए वाई YouTube किट्स अप्टूडाउन यहां पर आप यह सर्च करें एड अप्टूडाउन की website पर आपको YouTube किट्स देख जाएगा ओपन कर लें यहां आप latest और older दोनों version का option देख पाएंगे latest और older तो आपको older पे click करना है latest पे click नहीं करना है क्यूंकि जयारतर application आप play store से install करते हैं और उसमें latest update आते रहते हैं जिनकी वजह से applications में bug आ जाते हैं और application सही से काम नहीं करती ओल्डर वर्जिन पे click करें इसके बाद यहां पर आपको बहुत से older वर्जिन दिख जाएंगे तो किसी एक पर click करें और यहां से इसे download कर लें download करने के बाद आपके phone में जो already installed है उसे install करें और इसके बाद ही आपको इसे install करना है then आप open करें आपकी problem solve हो जाएगी आपने यह सब कर लिया है problem आपको अभी भी आ रही है sound अवाज अभी भी नहीं आ रहा है तो यहां पर यह आखरी तरीका last तरीका try करें देखिए बहुत बार क्या होता है कि आपके phone में ही कोई permission से related या sound की problem phone में होती है तो उसे सही करने के लिए आपको setting में जा रहा है phone की और search यहां पर करें reset डरिये मत कोई भी data video photos कुछ delete नहीं करा रहा हूं जो मैं कर रहा हूं वही आप करिए कुछ आपका नुकसान नहीं होगा reset all settings में जाए reset all settings का option दिखाई देगा यहां पर आप अपना password इंटर करें और reset all settings यहां से आप कर ले इसके बाद होगा क्या जो भी आपकी गलत settings हो गई होगी चाहे वह permission से related हो sound से related हो तो वह default में आ जाएगी जैसे वह पहले थी और उसके बाद आपकी problem भी solve हो जाएगी उमीद करता हूँ आपकी problem solve हो गई होगी कुछ पूछना होगा तो आप comment में पूछ सकते हैं वीडियो पसंद आई हो तो टेक्स दोर को subscribe जरूर कर दे